गाइज हमें एक बॉटल लेनी है। इस बॉटल में एनर्जल था, जब मैं बीमार था तो मैंने इसे पिया था। आप चाहे तो कौन सी भी बॉटल ले सकते हो। हमें एक पाइप लेना है। फ्रेंड्स ये पाइप सलाइन का होता है, ये हॉस्पिटल में आपको मिल जाता है। हमें इस पाइप को इस बॉटल के पीछे यहाँ पर लगा देना है। यहाँ पर हम एक होल करेंगे। गाइज हम होल इस कैंची की मदद से कर रहे हैं। आप होल थोड़ा छोटा ही करिए जिससे कि पाइप इसमें आसानी से फिट हो सके टाइट से। कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स हमें पाइप को इसमें लगा देना है। गाइज मैंने ये मोटर मंगवाई थी अमेज़न से। ये एयर मोटर है फ्रेंड्स, ये छः वोल्ट पर चल जाती है और बारह वोल्ट पर भी चल जाती है। मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो वहां से बाय कर सकते हैं। इस मोटर को हमने यहाँ पर चिपका दिया है ग्लूगन की मदद से इस बॉटल पर, और हमने इस पाइप पर भी थोड़ा ग्लू लगा दिया है जिससे कि कोई भी लीकेज नहीं होगा एयर का। हम बचे हुए पाइप को कट कर देंगे कटर की मदद से और इस पाइप को इस मोटर पर ऐसे लगा देंगे। स्लाइन का पाइप इस मोटर पर आसानी से फिट हो जाता है। हमने एक हैंडल लिया है फ्रेंड्स, इसे मैंने पुरानी पिचकारी से निकाला है जो मैंने पिछली वीडियो में बनाई थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। फ्रेंड्स इस हैंडल को मैंने पुरानी गन से निकाला है। इसमें दो लिथियम लियोन सेल है और उस पर एक स्विच लगाकर मैंने दो वायरों को बाहर निकाला हुआ था। फ्रेंड्स बस हम इस हैंडल को थोड़ा कट करेंगे क्योंकि ये काफ़ी लंबा था, तो हमें इसे थोड़ा कट कर लेना है। देखिए गाइस इस पीसेस को हमने निकाल लिया है। अभी हम अच्छे से इसे शेप देंगे। तो फ्रेंड्स हम इस कानस की मदद से इसे अच्छे से घिस लेंगे। हमें इसे फटाफट से घिस लेना है। गाइस मैंने इसे घिस के अच्छे से स्मूथ कर दिया है। इसके चारों तरफ मैंने इसे घिसा है जिससे कि इसके कोनों में भी काफ़ी स्मूथ हो चुके हैं। कुछ इस तरीके से हमने इसे शेप दे दी है घिस कर। अभी गाइस इस हैंडल को हम इस पिचकारी पर कुछ इस तरीके से लगाएंगे। इस जगह पर ये अच्छे से बैठ जाएगा। हम इसे फेविक्विक की मदद से यहाँ पर चिपका रहे हैं।
और यहाँ पर हम थोड़ा सीमेंट का यूज़ करेंगे क्योंकि सीमेंट की मदद से ये अच्छे से चिपक जाएगा, यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। हमें इस सीमेंट पर और थोड़ा फेविक्विक डाल देना है जिससे कि इसे और मजबूती मिले। हम दूसरी साइड पर भी कुछ ऐसा ही करेंगे। यहाँ पर हमने सीमेंट डालकर यहाँ पर भी फेविक्विक लगा दिया है। हैंडल लगाने के बाद हमारी वाटर गन कुछ इस तरीके से दिख रही है। गाइज अभी हमें इस वाटर गन की वायरिंग करनी है। फ्रेंड्स इसकी वायरिंग काफ़ी सिंपल है। जो हमने हैंडल में से दो वायर निकाले थे, इन वायरों को बस हमें इस मोटर पर जोड़ना है। एक वायर को हमने इस पर डायरेक्ट जोड़ दिया है और दूसरा वायर थोड़ा छोटा था तो हमने एक वायर का टुकड़ा यहाँ पर इस पर जोड़कर हम इस मोटर पर इसे भी जोड़ देंगे कटर की मदद से कट करके। बस हमें इन दोनों वायरों को इस मोटर पर लगा देना है। फ्रेंड्स इसमें इस मोटर पर आप कैसे भी वायर लगा सकते हैं क्योंकि इसमें कोई भी पॉजिटिव या निगेटिव ऐसी कोई बात नहीं है। आप इस पर कैसे भी वायर लगा सकते हैं, ये बिल्कुल काम करेगी। तो देखिए गाइस ये अभी इसकी वायरिंग भी पूरी हो चुकी है और ये देखिए वर्क भी कर रही है अच्छे से मोटर, कुछ इस तरीके से। गाइज हमने यहाँ पर एक ब्लैक टेप लपेट दिया है जिससे कि ये दोनों वायर साथ में रहेंगे और अच्छे भी दिख रहे हैं। फ्रेंड्स हम इसका ढक्कन निकाल लेंगे। हमें यहाँ पर एक होल कर दिया है। इस होल में हम एक रिफिल का टुकड़ा लगाएंगे। जो हमारे पेन में रिफिल आती है, आप उस रिफिल को इस यहाँ पर लगा सकते हैं। चाहे तो आप कौन सी दूसरी भी छोटी नली का यूज़ कर सकते हैं। इस रिफिल को हम यहाँ पर फेविक्विक की मदद से चिपकाएंगे जिससे कि एयर लीकेज ना हो। और यहाँ पर हम एक स्लाइन का पाइप का टुकड़ा लगाने वाले हैं इस रिफिल के अंदर कुछ इस तरीके से। और इस टुकड़े को हमें थोड़ा तिरछा कट कर लेना है जिस जिससे कि ये एयर की मदद से मुड़ेगा नहीं। अभी हम इस ढक्कन को गन पर लगा देंगे, वाटर गन पर। और देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से हमारी ये वाटर गन जो है रेडी हो चुकी है और ये कुछ इस तरीके से वर्क करेगी। देखिए गाइस यहाँ पर जो है एयर पंप चलेगा और इसमें एयर बनाएगा और इसमें से पानी जो है हम भरने वाले हैं वो बाहर की तरफ जाएगा। तो चलिए गाइस अभी हम इसकी टेस्टिंग कर देते हैं। गाइस हमें इसका ढक्कन निकाल लेना है और इसमें पानी भर लेना है।
गाइज हमें इसे थोड़ा कम ही पानी भरना है जिससे कि इसमें थोड़ी एयर बने। एयर के लिए जगह हमें थोड़ी छोड़ देनी है। यहाँ पर हम इस ढक्कन को वापस से यहाँ पर कसेंगे और इस रिफिल पर अपना हाथ रखेंगे और स्विच को दबाए रखेंगे थोड़ी देर के लिए, आधे मिनट तक। और गाइज हम इसे अभी छोड़ देंगे तो कुछ इस तरीके से वाटर का प्रेशर जो है आगे की तरफ ऐसे चलेगा। गाइज आप इसे लगातार दबा के भी चला सकते हैं, लेकिन इतना आगे तक नहीं जाता अगर आप ऐसे ही चला लेते हो।
कुठले गाव
तो हमें इसमें थोड़ी देर एयर भरनी है रिफिल पर हाथ रखकर, और फिर इसे छोड़ देंगे तो इसका प्रेशर जो है काफ़ी दूर तक चला जाएगा।
कुठले गाव आहे?
कुछ इस तरीके से आप देख ही सकते हैं। देखिए गाइज कितना प्रेशर इसका आ रहा है।
उडविणार आहे.
तो फ्रेंड्स आप इस वाटर गन को इस होली पर ज़रूर बनाएं।